आपका पोग्राम बहुत बार टीवी पे देखा था मेरा नाम गोविन तिवारी है मैं कॉलेज में प्रोफेसर हूँ मैं जिस एरिया में रहता हूँ उस एरिया के आसपास कई मुस्लीम और्गनाजेशन अपनी स्कूल चलाते है और उस स्कूल में स्टार्टिंग में जब प्रेहर होता है वहाँ पर नहीं मैना वंदे मातरम गाया जाता है जब मैंने उनके प्रिंस्पल से पूछा कि आप ऐसा क्यों करते हो आप वंदे मातरम के भी नहीं गाते हो इस स्कूल में तो कहते हैं वंदे मातरम में हिंदू है और उसकी स्कूल में कई स्कूलों में हिंदी भाशा इस नहीं है हिंदी इस नहीं पढ़ाया जादा और उनके एकासना देश भक्तिकी कुछ भी पढ़ाने के लिए वे तकतराते है देश भक्तिक के लिए आपके मजब में किस तरह से define किया गया है यह जरा मुझे बताएंगे भाई साब ने एक सवाल पूचा है कि वो कई बार मेरी प्रोग्राम सुनते है टेलिविशन पे और कहा है कि एक में क्या कहा गया है पहला सवाल कि मुस्लिम स्कूल में वंदे मातरम क्यों नहीं कहा जाता है हमें ये देखना चाहिए कि कोई भी गाना या कोई भी चीज आप कहते है उसकी मानी क्या है आप जब वंदे मातरम पढ़ते हैं उसकी मानी है कि हम सिजदा करते है इस देश जो हमारी माता है ऐसे कहा जाता है और हम इसकी पूजा करते है ये हमारे लिए शिर्क है शिर्क है इसलाम में और गलत है हिंदुएजम में भी हिंदुएजम में भी आपको अबादत सिर्फ करना चाहिए एक खुदा की दर्टी की नहीं तो हिंदुजम में भी गलत है क्रिशेनिटी में भी गलत है इसलाम में भी गलत है लेकिन आम हिंदू अपने मजब को नहीं जानते अपनी मजबी किताबे नहीं पड़े है इसलिए कोई भी आप गाना गाते है अगर उसके मानी खुदा की खिलाफ है अल्ला सुभाना उताला की खिलाफ है भगवान के खिलाफ है तो ऐसा गाना गाना गलत है आपने मुझे शुरुआत में नमस्ते कहा नमस्ते नमस्ते के क्या मानी है भैसाब आप बोल सकते हैं नहीं पता क्या मानी है माइकरफोन आन कीजिए दरा भाई साब का नमस्ते मतलब मैं सर जुका के मैं आपको नमन करता हूँ सर जुका के आप मुझे नमन करता हूँ नमन करता हूँ सर जुका के सर जुका के मुझे नमन करना शिर्क है हराम है, prohibited है आप मेरे सामने भी सर नहीं जुखा सकते चाहे आप मुझसे महबत करते है चाहे आप मेरी इज़त करते है फिर भी आप मेरे सामने सर नहीं जुखा सकते सर जुखाना चाहिए तो सिर्फ खुदा के सामने अल्ला के सामने और मैं खुदा नहीं हूँ आप जानते हैं आप मेरे इज़त कर सकते हैं मेरी बात जो मैं कहता हूं उसके अउपर अमल कर सकतेए लेकिन आप मेरे सामने सर नहीं जुखा सकते इसलिए मैं जवाब में आपको कहूँगा Assalamualikum आप पे सलामत हुँ आप पे सलामत ही हुआ आप संचेयें ना? मैं आपके सामने जुक नहीं सकता हूं. ये सिर जुकेंगा, तो सरिफ अल्ला के सामने. सिरिफ खुदा के सामने. चुझे तो आपने बड़ापनमे मुझे कहा लिक्न अकर गलatt चीज कहा, तो मैं वापस से जवाब नहीं दे सकता हूं. क्योंकि मैं जानता हूँ, जो लोग नहीं जानते, वो ऐसे हर्कत कर सकते हैं, मिसाल के तोर पे, एक मेना पहले, मैं जब बंबय एपोट पे था, तो एक आउरत, हिंदू खातुन, मुझे पुछी के, आप दॉक्टर जाकिन नाएक है, आई दॉक्टर जाकिन नाएक, मैंने क सिर्पे टिका था, हिंदू औरती, बोलती है, मैं आपके प्रोग्राम देखती हूँ, और बहुत, अलहम्दलिल्ला तारीफ करने लगी, सारी तारीफ है अल्ला की है, मैं कुछ भी नहीं हूँ, और फिर कहने लगी, कि मैं तुमारे पहर चुना चाहती हूँ, मैंने कहा कि कुरान मजद पढ़िए, कुरान मजद पढ़िए, और इसके अपर अमल कीजिए, और मैंने एक तक्रीफ दी है, सिमिलारिटी बिट्वीन इसलाम और हिंदूइजम में यकसानियत, और थाबिए कि हिंदूइजम में भी लिखा है, कि आप सिर्फ एक इश्वर की अबादत क लिखा है, जतने रिशी आने वाले उनमें मानना चाहिए, और मौमद पढ़िए, तो आपको अगर पुरान और वेदा पर अमल करना चाहिए, जो यकसा है, आपको ये खुदा में मानना पढ़ेंगा, और आखरी पैगवर मौमद पढ़िए, आपका और एक सवाल था, कि हि क्यों नहीं पढ़ाई जाती है नमबर वन अंग्रेजी अर्भी, फिर उर्दू, हिंदी, मराथी, आगे चलके सांस्कृत भी सिखाएंगे, सांस्कृत भी, ताके हिंदुस्तानी लोग जितने मज़ाइब इस देश में उसको समझे, मैं गवर्मेंट से कहता हूँ, कि हिंदुस्तान में सांस्कृत आम करो, स परने के बाद हक के तरफ आएंगे, और हिंदु-मुस्लिम एक हो जाएंगे, हिंदु को छोड़ो सांस्कृत, क्यूंकि वेद सांस्कृत में हिंदु की जबान है सांस्कृत, और मैंने तक्रीर किये हिंदुइदम और इसलाम में एक्सानियत, लेकिन आम हिंदु अपनी जबी किताब पड़ा ही नहीं, तो क्या जानेगा, तो मैं सांस्कृत कोड करता हूं, फिर तरजुमा करता हूं, और कहता हूं कि आपको अगर लगता है कि मैं कुछ गलत कह रहा हूं, रेफरेंसिस देता हूं में, आपका आखरी सवाल था, कि इसलाम में देश भक्ती के बा बात से कोई दूसरी बात टकराती है, तो इसे छोड़ देना चाहिए, जहां तक कि मैं हिंदुस्तानी हूं, और मैं गर से कहता हूं कि मैं फंडमेंटलिस्ट मुस्लिम हूं, I am a good practicing Indian, फंडमेंटलिस्ट, बुनियाद परस मुस्लिम भी हूं और अच्छा हिंदुस्तानी भ नहीं है जो इसलाम में हराम है और ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो हमें मजबूर करती है जो इसलाम में हराम है और हिंदुस्तान के कॉंस्टिटूशन में इंडियन कॉंस्टिटूशन में ऐसी कोई भी हराम चीज नहीं जो इसलाम में फर्द है और इंडियन लेकिन अगर टक्राव होगा मेरे हिसाब से I can be a very good Muslim and a good Indian मैं अच्छा मुसल्मान भी हूँ और अच्छा हिंदुस्तानी भी हूँ लेकिन अगर आगे चलके अभी तो कोई टक्राव नहीं है लेकिन अगर आप ऐसे देश में हैं जो देश का कानून अपने खालिक के कानून से टक्राथा है तो खालिक का कानून उचा है खालिक का कानून उचा है खुदा का का कानून उचा है अल्ला का का कानून उचा है फिर आता है देश देश ने हमें ठीक है ये देश में हम जीते है देश हमारे लिए facilities देता है लेकिन हमें जान किस ने दी देश ने या खालिक ने खुदा ने दी ये हवा जो है ये हवा के बिना पांच मिनट भी आप जिन्दा ने रेपाएंगे कितना पांच मिनट भी ने जिन्दा रेपाएंगे किस ने दि, देश ने versus या Allah ने खुदा ने देश ने भी हमाई लِي अच्छे काम के, मैं देश के खिलाफ नहीं हूं मैं भी देश भक्त हूं देश भक्त के माँनी क्या अगर आप बोलतें देश भक्त मतलब देश की अबादत करना तो मैं देश भक्त नहीं हूँ अगर देश की तरक की चाहता हूँ हाँ मैं हूँ देश भक्त तो देश भक्त की मानी क्या इंपॉर्टन्ट है अगर देश भक्त मतलब देश की अबादत करना तो यह गलत है अबादत सिर्फ मैं खालिक की करता हूँ अगर वो देश को एक कानून लागू कर रहा है वो शरीयत के अंदर है खुदा के कानून के दाइरे के अंदर है तो मैं उनके साथ हूँ कई चीजे इसलाम में मुबाह अप्शनल है अलगत देश उते कहता है कि करो तो मैं करूंगा लेकिन अगर कोई देश चाहिए वो अमेरिका हो या युके हो वहाँ का कानून अगर इसलाम के खिलाफ है तो मैं उस देश के कानून के खिलाफ जाऊँगा क्यूंके मैं सबसे पहले मौबत करता हूँ खालिक से, खुदा से, अल्ला से फिर अपने देश से तो जहां तक के देश का कानून खालिक के कानून से नहीं टकराता है हमें उस कानून पर अमल करना चाहिए और मेरे नजरिये से एक भी हिंदुस्तान का कानून मुझे मजबूर नहीं करता है इसलाम के खिलाफ इसलिए मैं कहता हूँ I am a very good practicing Muslim fundamentalist Muslim at the same time a very good practicing Indian hope that answers the question